दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर पेड़ पर लगे आम से कैसे माज़ा और फ्रूटी जैसी कोल्ड ड्रिंक्स बनाई जाती हैं? इससे पहले कि आप फिर से ये mango drink पिएँ, चलिए देखते हैं कि फैक्ट्री में mango drink कैसे बनती है। दोस्तों, mango drink बनने की शुरुआत होती है पेड़ से आम तोड़ने से, लेकिन आपको भी ये पता होगा कि आम भी कई किस्म के आते हैं, इसलिए mango drink बनाने के लिए हापुस और तोतापरी आम का चुनाव किया जाता है। पेड़ पर लगे आम सबसे पहले जब अच्छे से पक जाते हैं तब इन्हें तोड़ने की बारी आती है, जो कि कोई आसान काम नहीं है। नीचे के आमों को हाथों से आसानी से तोड़ लिया जाता है, लेकिन ऊंचाई पर लगे आमों को तोड़ने के लिए पिकिंग स्ट्रिप्स का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें एक कटर लगा होता है जिससे कोई भी आसानी से आम तोड़ सकता है। इसके बाद इन आमों को इकट्ठा करके आम में लगी डंडियों को तोड़ने का काम शुरू होता है। यह काम बहुत ही सावधानी से किया जाता है, क्योंकि जैसे ही हम आम को तोड़ते हैं तो उसमें से एक खतरनाक एसिड निकलता है, जो अगर आपकी स्किन पर लग जाए तो उसको जला भी सकता है और अगर आम पर लग जाए तो उसे भी खराब कर देता है। इसलिए ग्लव्स पहनकर सावधानी के साथ आम की डंडी को तोड़ते हैं और तुरंत आम को पानी में डाल देते हैं ताकि इसका एसिड का असर खत्म हो जाए। इसके बाद यह आम फैक्ट्री में भेज दिए जाते हैं, जहां पर सबसे पहले इसकी लैब टेस्टिंग होती है। फिर इसके बाद इसे सॉर्टिंग कन्वेयर पर भेजते हैं, जहां पर खराब और दबे हुए आमों को हाथों की सहायता से अलग कर देते हैं। सॉर्टिंग के बाद इसे प्राइमरी क्लीनिंग के लिए भेजा जाता है, जहां पर इसे पानी के साथ अच्छे से साफ कर लेते हैं। फिर इसके बाद इसे फूड वॉशर में भी दोबारा साफ करते हैं ताकि बची हुई गंदगी भी साफ हो जाए। फिर इसके बाद इन आमों को कटिंग कन्वेयर पर भेजते हैं, जहां पर कन्वेयर पर जाते हुए आमों को वहां खड़े कर्मचारी चाकू की मदद से कोने से थोड़ा सा काट देते हैं, जिससे मशीन में आम की गुठलियों को अलग करने में आसानी होती है। इसके बाद आमों को पल्प मशीन में भेजा जाता है, जहां पर आम से पल्प अलग हो जाता है और गुठली और छिलके भी अलग हो जाते हैं, जिन्हें मशीन कन्वेयर की सहायता से बाहर निकाल देती है। अब आम का पल्प एक टैंक में इकट्ठा हो जाता है, जिसे एक फिल्टर मशीन से गुजारा जाता है, जो पल्प में मौजूद फाइबर और दूसरे पार्टिकल्स को अलग कर देती है। इसके बाद इसे मॉइस्चराइजर प्रोसेस के लिए एक टैंक में भेजते हैं, जहां पर इसे 95 डिग्री सेल्सियस पर 15 से 20 सेकंड के लिए गर्म किया जाता है और फिर तुरंत ठंडा भी कर लेते हैं। इस प्रोसेस से पल्प में मौजूद सारे बैक्टीरिया खत्म हो जाते हैं और पल्प की शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। यह पल्प और कुछ नहीं बल्कि आम का गाढ़ा पेस्ट होता है। इसके बाद इस पल्प को टैंक में भरकर स्टोर कर लेते हैं। फिर फैक्ट्री में ही एक वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट के द्वारा पानी को फिल्टर करते हैं। इस फिल्टर किए हुए पानी में खुद का कोई स्वाद नहीं होता। इसके बाद बनता है शुगर सॉल्यूशन, जिसके लिए हाई क्वालिटी शुगर यानी शक्कर को एक टैंक में डालते हैं, जहां इसे प्यूरिफाइड पानी के साथ मिक्स करके बॉईल करते हैं यानी उबालते हैं। जब शुगर सॉल्यूशन बन जाता है तब इसे फिल्टर करके ठंडा किया जाता है। इसके बाद mango पल्प और शुगर सॉल्यूशन जो हमने बनाया था उसे एक बड़े से मिक्सिंग टैंक में भेजा जाता है, जहां पर इन दोनों को मशीन की सहायता से अच्छे से मिक्स किया जाता है। इसके बाद इसमें साइट्रिक एसिड डालकर मिक्स करते हैं, जिससे इसमें हल्की सी खटास आ जाती है। इसी समय इसमें थोड़ी मात्रा में प्रिजर्वेटिव भी डालते हैं, जिससे इस ड्रिंक की शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। फिर इसे होमोजिनाइजेशन और स्टरलाइजेशन की प्रोसेस के लिए भेजते हैं। इस प्रोसेस से ड्रिंक में मौजूद सारे बैक्टीरिया खत्म हो जाते हैं। अब आपकी mango juice drink रेडी है बॉटल्स में पैक होने के लिए। इसके लिए ऑटोमेटिक मशीन के द्वारा बॉटल्स को फैक्ट्री में लाते हैं और क्लीनिंग के लिए भेजते हैं, जहां पर बॉटल्स को वाटर जेट के द्वारा पानी की मदद से साफ कर लेते हैं। फिर यह बॉटल्स पहुंचती हैं ऑटोमेटिक फिलिंग मशीन में, जहां पर यह मशीन हाई स्पीड के साथ बॉटल्स में जूस भरती जाती है। बॉटल्स भरने के बाद एक ऑटोमेटिक कैपिंग मशीन बॉटल पर ढक्कन लगाती जाती है। अब चूंकि बॉटल्स में गर्म जूस भरा जाता है, इसलिए इन बॉटल्स को कूलिंग चैम्बर से गुजारा जाता है ताकि यह जल्दी ठंडी हो जाए। इसके बाद इन बॉटल्स की लेबलिंग और पैकिंग की जाती है, जिसके बाद यह mango juice drink रेडी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।